अगformation Young एक सेकेंड के लिए सोचो। अगर हमारे Indian Cricket Team में एक अधृश्य इन्विजीब प्लेयर होता तो और कितना मज़ा आता। अगर तुम्हारे क्लास में तुम्हारा एक इन्विजीबब दोस्त होता, तो कैसे होता ? और अगर आफिस में एक invisible helper होता, तो कैसे होता? सोचो क्या क्या कर सकते थे? जब हम अपने aquarium को देखते है ना, जब हम देखते हैं, तो हमें क्या दिखता है? Beautiful, colorful fish, beautiful movement, majestic movement, beautiful colors in the plants, red, green, मतलब दिलकुष हो जाता है. अगर मैं कहूँ कि यहाँ पे कुछ 100 million से जादा invisible helpers है, मानोगे? है. Actually, 100 million से 100 million गुना जादा helpers है, invisible, जो आपके aquarium को, fish को, overall ecosystem को, इतना मज़िदार, सुन्दर, beautiful, साफ रखते हैं. Magnifying glass से भी दिखते नहीं है, actually अद्रिश्य है, but इसका मतलब यह नहीं कि है नहीं, यह हमारे invisible heroes, aquarium hobby के invisible heroes है, bacteria, good bacteria. And है, बहुत सारे हैं, कितना हैं, जानना हैं, देखते रो video, यह bacteria अगर नहीं होते, तो हमारे aquariums, aquariums नहीं होते, एक toxic soup होता, पानी गंदा, मचली रह नहीं पाते, जी नहीं पाते, ब्रीद नहीं कर पाते, मतलब गंदा से गंदा गंदा पानी, जिसमें कुछ भी नहीं जी स Actually देखा जाए ना, तो आप लोग aquarium hobby या fish keeping hobby में नहीं हो, bacteria keeping hobby में हो, yes, bacteria keeping hobby, जो भी हम जत्तो जहित करते हैं, bacteria डालना, filter में media रखना, या you know, जो भी है soil, soil के नीचे substrate, anything, वो bacteria अच्छा रखने के लिए होता है, because बिना bacteria का, बिना इन invisible heroes के, आपका aquarium नहीं है, तो हुए ना, आप सब bacteria keeping hobby में, and अगर आप good bacteria नहीं develop कर पाते हैं आपके aquarium में, तो then problem start, fish health, fish खाता नहीं है, एक कोरे में जाके बैठ जाता है, fish के body के उपर spots, red spots, gill कराब होना, सब problems वही से शुरू होता है, now, bacteria को रखते कैसे हैं, और क्या करते हैं, देखेंगे, अगर ए cycled tank, now, यह cycled tank ना, मैं भी बार-बार बोलता हूँ, सोचता नहीं, okay, बहुत लोग बोलते हैं, hobbies सब बोलते हैं, cycle tank में रखो, cycle tank में रखो, cycle tank का मतलब है, fish लाने से पहले, आप अपने aquarium को, bacteria से बरे, उसको cycling बोलते हैं, मतलब, अगर good bacteria है, आपके aquarium में, then, वो cycle tank है, तो चीज जो करते हो, aquarium सेट करने के लिए, is to cycle your aquarium, मतलब, bacteria grow करते हो, तो यह terminology शायद गलत है, to cycle your tank, it should be, first grow the bacteria, then, we take it to, you know, adding the fish, so, cycle the tank मत बोलो, grow your bacteria बोलो, तब समझ में आएगा new hobbyist, नो, bacteria कैसे रखना चाहिए, कैसे colonize, colonize मतलब, उसके लिए गर चाहिए क्या, यह एक question बहुत लोग पूछते हैं, अगर bacteria सब जगे रहता है, रहता है, पता चलेगा आपको, तो उसके लिए अलग से गर बनाने का ज़रूरत क्या है, नो, हमें एक helper चाहिए, invisible helper चाहिए, जो हमारा पूरा का पूरा मदद करें, तो अगर हम उसके लिए कुछ नहीं करेंगे, कुछ एक जगा बना के नहीं देंगे, तो वो कहीं पे भी रह सकता है, और उसका काम complete नहीं हो सकता है, नो, है detail में नहीं जाने वाला हो, simple समझो, एक कोई ना कोई अच्छा quality का media चाहिए, उसे तोडने लगता है, नो, nitrogen cycle का detail आगे देखेंगे, पहले ये देखेंगे कि सिर्फ हमारे company में, किन-किन चीज़ों में bacteria है और क्यों, जैसे ये water conditioners है फिश के लिए, इस में bacteria है, because water को condition करना है, water change के बाद यूज करना है, अरवाना हो, कोई fish हो, beta हो, या कोई बे ट्रॉ इन सब के लिए conditioners है, cold fish, flouron, सब fish के लिए अलग-अलग conditioners है, जो आप यूज कर सकते हो, water change के बाद, now, direct good bacteria, superb, जो पानी में डल सकता है, एक नया product आने वाला है, Life Ayou का, Bacter Boost Plus, बहुत unique product है, इसके बारे में हम अलग से बात करेंगे, stay calm, जो fish के body को मदद करता है, इसमें भी bacteria है, जो body के उपर का mucus बढ़ाता है, new profit plus, जो शायद सबसे जादा लोग खरीतते हैं, okay, हजारों पीस जाता है हमारे यहां से, and इसमें भी prebiotic bacteria है, जो पेट के अंदर जाता है, जो bacteria पेट के अंदर काम करता है, digestion improve करता है, हमारा good groceries, नया से जो soil के साथ, जो मिल रहा है, start, उसमें भी बाक्टिरिया है, start, starting the aquarium, बाक्टिरिया, and of course, हमारा bio media, very popular product, because high quality media है, जिसमें लाकों, हजारों, करोरों बाक्टिरिया रह सकते हैं, now इसको explain करना complicated नहीं है, but मैं try करता हूँ, अगर आप 1 kg bio media लेते हो, और उसको टेपर के तरह spread करते हो, तो 4 football field जितना जगा कव करेगा, उतना pores है उसमें, चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे pores है, holes है, तो उतने जगह में उतना bacteria colonize हो सकता है, घर बना सकता है, now again, कितना bacteria है आपके aquarium में, अगर मैं बताओ, तो धंग रह जाओगे, बताओंगा, तोड़ी देर में, also, हम root boost, soil के नीचे आप कभी भी यूज़ कर सकते हो, existing tank में या नए tank में आप यूज़ कर सकते हो, tank को cycle करने के लिए, तो इन में जितने भी varieties है bacteria, आप कभी भी यूज़ कर सकते हो, and use करना भी चाहिए, and of course, bio media, bio media में अड़ अलग variety है, ये शायद सबसे best है अभी market में, आप lava chips यूज़ कर सक हो, but उसमें याद रखो, neutral होना चाहिए, अगर पानी का parameter change करता है, तो then automatically bacteria जी नहीं सकता है, जाद तर इंडिया में जो lava chips या lava store मिलता है, उसमें sulfur होता है, and bacteria मार देता है, तो it works adversely, ultra काम करता है, yes, ceramic rings is a very very popular bio media, but याद रखो, ceramic rings तीन मेने में ब्लॉक हो जाता है, and फिर से wash करोगे, कुछ भी करोगे, वो खुलता नहीं, so ये problem है, so use natural good quality bio media, बहुत ज़रूरी है, so हमने समझा कि aquarium में bacteria कैसे add करते हैं, bacteria कैसे colonize करते हैं, bacteria कैसे grow करते हैं, इन चीजों का आप use कर सकते हो, ये सब हमने समझा, so actually bacteria होता कितना है, एक simple calculation है, ये studies के हिसाब से scientific research के हिसाब से है, मेरे हिसाब से नहीं है, because मेरे को तो दिखते नहीं है, but समझ में आता है, कि मेरा tank healthy है, मतलब bacteria अच्छा है, बस, but कितना bacteria होता है, ये मेरे पास ये फुस-फुस है, measuring का, इसमें मैं 1 ml पानी ले रहा हूँ, 1 ml पानी है, और मैं 1 ml पानी यहाँ पे डाल रहा हूँ, ये सिर्फ इतना ही है, तोड़ा सा पानी है, 1 ml पानी, आपको पता है, कि studies केहता है, इस 1 ml पानी में, 100 million bacteria हो सकता है, 1 ml, 100 million bacteria, ये tank, 90, 45, 45 cm, तो ये tank में approximately 180 liter पानी है, 180 liters, भाई, तो कितना ml हुआ, और कितना bacteria हुआ, इतना match तो मुझे भी नहीं आता है, बगर आपको आता है, तो comment सरूर करना, इसमें also important चीज ये है, कि bacteria कितना होना चाहिए, वो इसको भी depend करता है, कि आपके tank में कितना fish है, अगर जादा fish है, तो ज जादा खाएंगे, जादा poop करेंगे, पी करेंगे, जादा waste produce करेंगे, तो जादा bacteria होना चाहिए, और अगर कम fish है, तो कम हुआ तो भी चलेगा, बट इसको measure करने का कोई meter नहीं है, हमें अपना काम करना चाहिए, bacteria को कुछ happy और healthy रखने के लिए, कि सही bacteria add करो, सही media दो, ता पे, glass पे, fish पे, जो भी surface area है, जहाँ पे वो रह सकता है, bacteria रहेगा, हमारे हाथ में भी है, bacteria रहता ही है, हमें यहाँ पे good bacteria grow करना है, और यह good bacteria हमें add करना पड़ता है, अगर हम ऐसे ही चोड़ दे, regular नल का पानी डाल के चोड़ दे, तो उसमें क्या bacteria आएगा हमें पता नही है, तो जब हम good bacteria add करते हैं, तो हमें at least confidence है कि हमने add किया है, and वो grow भी करेगा, now good bacteria ज्यादा हुआ, तो पता नहीं bad bacteria जो भी है मर जाता होगा, now एक और बड़ा term है nitrogen cycle, सब लोग डर जाते हैं, पिछले आपते हमारा एक video था, 20 questions, favorite fish वाला, 90% people ने nitrogen cycle वाला, जो question था, उन्हो ने गलत answer किया, nitrogen cycle बहुत simple है, again बिना bacteria का होता नहीं है, see, जैसे मैं बोलता हूँ, पानी साफ रखो, मतलब, पानी में ammonia नहीं होना चाहिए, ऐसा कोई चीज नहीं होना चाहिए, जो fish को तकलिफ दे या plants को तकलिफ दे, now उसके लिए bacteria ज़रूरी है, nitrogen cycle समझने के लिए create करता है, यह दोनों जो है, गंदगी जो है, poopy, dead and decay leaves, यह ammonia generate करते हैं, इसमें जब भी आप low quality या गंदा खाना use करते हो, और डालते हो, और काना waste होता है, तो वो भी ammonia generate करता है, यह ammonia जो है, हमारे fish के लिए, aquarium के लिए, plants के लिए हानी का रखे, ammonia जादा है, कैसे दिखेगा, पानी दुंबला, milky होगा, दुंबला होगा, साफ नहीं दिखेगा, crystal clear नहीं दिखेगा, इसका मतलब ammonia है, जादा तर छोटे tanks में, bowls में, जहां पर filter नहीं है, वो दिखता है, and smell भी आता है, ammonia का acid type smell रहता है, now, अगर आपके tank में good bacteria है, lots of good bacteria, ammonia को तोड़ देता है, ammonia एक chemical bond ह उसको तोड़ देता है, and ये bacteria जो ammonia को तोड़ता है, इसको हम nitrosomus bacteria बोलते है, technical, nitrosomus bacteria ammonia को तोड़ता है, and then, जब ammonia तूटता है, तो बचता है nitrite, तो यहां पर nitrobacter करके एक bacteria है, जो nitrite को nitrate बनाता है, nitrate हमारे plants के लिए अच्छा है, plants के लिए fertilizer है, और अगर plants यूज नहीं क bacteria ammonia को तोड़ता है, nitrite मिलता है, nitrite को nitrobacter तोड़ता है, nitrate बनता है, complicated हुआ क्या, बस ammonia तोड़ता है, healthy रहता है aquarium, bacteria डाल, simple, and bacteria सब जगर रहता है, सब जगर रहता है, जितना है, अच्छा है, additionally, media में क्यों होना चाहिए, because जाधा तर पानी आपके filter में जाके बाहर आता है, त also media में अंदेरा होने के वज़े से, bacteria और भी कुछ होता है, and filter में, because पानी flow है, high oxygen area है, तो bacteria जल्दी colonize करता है, जल्दी grow करता है, so, एक filter होना important हो गया, now, मैंने already समझा दिया है, कि अगर bacteria नहीं है, तो हमारे aquarium में क्या दिखता है, क्या हो सकता है, क्या problems हो सकता है, पानी situations है, and हमें यह देख के ही पता चल जाना चाहिए, because यह visible है, bacteria invisible है, बेर बाक्टेरिया ना होने से, हमारे tank में visible changes दिखेगा, हमारे fish में visible changes दिखेगा, यह मुझे बहुत सारे comments आते हैं, कि मेरे fish को यह यह problems है, problems list out करता हूं, fish में cotton mouth disease होना, ज़्यादे टेटराज में होता है एक whitish mouth के पास आता है, fin fat जाना, या fin cut हो जाना, fish बहुत weak हो जाना, और lazy हो जाना, लतार्जिक हो जाना, fish खाना नहीं खाना, fish का color कम होना, body में red spots होना, या fins पे red lines होना, या body पे red ulcers, skin ulcers बोलते हैं, you know, skin fat किया है, ऐसा कुछ problems है, यह सब ammonia जादा होने के वज़े से है, and bacteria ना होने के वज़े से, मैं usually reply करता हूँ की check your filtration, upgrade your filtration, but यह standard है, because bacteria होना ज़रूरी है, see, now जो मैं बोलने वाला होना, बहुत लोगों को पसंद ही आएगा, especially, this generation के लोगों को तो पसंद ही नहीं आएगा, आप लोगों को सब फटा फट जाहिए, fast, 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 quick, video बनाओ तो quick, reels, shots सब छोटे-छोटे, quick, quick, bacteria colonize करना quick नहीं होता है, एक aquarium में bacteria grow करने के लिए, यह cycling period में कम से कम, 3-4 हफता लगता ही है, and जब भी आपको लगता है कि मुझे जाके fish लेके आना है, aquarium लेके आना है, नया aquarium लाना है, तो यह plan करो, जाओ, पहले filter लेके आओ, aquarium लेके आओ, पानी ब अफते तक आपको वेट करना पड़ेगा, फिर बाद में fish लेके आना है, 90% लोग tank, filter, fish सब साथ में लेके आता है, fish मर जाता है, and सबको blame करते फिरेंगे, food गंदा है, मयर में गलत सिखाया, यह आपको समझना है, again and again में बताने वाला हूँ कि आपको bacteria grow करना सीखना है, ऐसा एक चीज ग्रो करना सीखना है, जो दिखता नहीं है, मुश्किल नहीं है, सबसे easy चीज बाक्टिरिया ग्रो करना है, because आपका पानी अगर अच्छा है, filter है, filter में media है, और आप बाक्टिरिया डालते हो, वो ग्रो करने वाला है, आप कुछ भी करो, वो ग्रो करने वाला है, बहुत लोग ये पुछते हैं कि सर मैं फिल्टर बंद कर दूं क्या रात को बाक्टिरिया मर जाएगा बाक्टिरिया के लिए water circulation ज़रूरी है high oxygenation ज़रूरी है फिल्टर बंद किया बाक्टिरिया मर गया as simple as that बहुत लोग ये भी ट्राइ करते हैं कि यूवी फिल्टर यूज करें बाक्टिरिया को मार देगा इन चोटे-चोटे चीज़ और इन चोटे-चोटे चीज़ों के लिए न तोड़ा सब्र चाहिए पेशिंस चाहिए आराम से करो ना enjoy करो होबी को कहा जा रहे हो यार क्या जल्दी है एक मज़दर कमेंट आता है मुझे अरे जल्दी बताओ भई पन्वेल जाना है तो जाओ ना यार कौन रोकर है तुम लोगों को निकलो जल्दी निकलो भई life has to be calm hobby इसलिए है ताकि you relax hobby तुमको patience सिखाता है उल्टा नहीं है so patience नए aquarium के लिए patience now existing aquarium में bacteria कैसे आर करते है मैंने इसके लिए वीडियो बनाया है कोई भी bacteria liquid या कोई भी bacteria powder आप use कर सकते हो good quality का use करो and वो bacteria बढ़ाएगा जब भी आप water change करते हो तो एक water conditioner जिसमें bacteria हो ऐसा use कर तो वो जो bacteria निकला है वो replenish करेगा and it's a good thing because bacteria भी एक टाइम में आके मरना शुरू हो जाता है बिकास वो ओवर है उसको खाना नहीं मिल गा है तो वाटर चेंज ज़रूरी है एक एको सिस्टम को मेंटेन ऐसे किया जाता है वीडियो के लिए अच्छा है नो वाटर चेंज यह यह मज़े मज़ेदार है असलियत में नहीं होता है एक नजर्य होबी का एक नजर्या बदलता है जब आप इस अंगल से सोचते हो पस्पेक्टिव चेंज करो यह अंगल से सोचो कि हमें बाक्टेरिया अच्छा रखना है देन अपने आप कुदरत विल टेक इस को बहुत लोग मुझसे पुछते कि यह एक्वेरियम आप इतन सुन्दर कैसे रखते हो rule number one good healthy filtration with lot of bacteria बाकी हम कुछ नहीं करते है weekly once water change खाना डालना बस बाकी अपने आप होता है of course monthly maintenance होता ही है trimming, vimming वो सब normal part and parcel but growth वगेरा सब कुछ खुदरत देखता है बास हमें सही facility provide करना है so मैं आशा करता हूँ कि आप जब एक aquarium को देखोगे तो आपको billions and billions of bacteria नजर आएगा वो heroes unsung heroes invisible heroes जिनके बारे में हुन सोचते भी नहीं है जो बहुत मैनत कर रहे जत्तो जहत कर रहे आपके tank को इतना सुन्दर रखने के लिए उनके बारे में सोचेंगे and आपने इस वीडियो से एक नया नजर्या समझा right so हमेशा के तरफ मेरे तरफ से assistant director Pooja Madam and आज ये billions of bacteria के तरफ से भी आप सब को thank you namaste kudafish abha care and such interesting videos है और भी है बहुत interesting videos है बने रहो जुडे रहो देखते रहो मज़ा लेते रहो टाटा बाई बाई सी यू गुड़नेट बाई से पुड़नेट